हाँ तो देखिए इसके पहले वाली वीडियो में आपको हमारी इतनी बात हो गई थी, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं अगर आप चाहें तो लेना। ओके, ये हो गया, तो आप पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार। हाँ तो देखिए पहली वीडियो में इतनी बात हो गई थी। <clears throat> अब हमने पहली वीडियो को कहाँ तक कहाँ ख़त्म किया था, यहाँ पर ख़त्म किया था कि दोनों के दोनों anterior and posterior wall of rectus sheath ये मिड लाइन पर आकर सारी की सारी मतलब दोनों वाल्स मिड लाइन पर आकर फ्यूज हो जाती हैं, जिसे बोलते हैं लीनिया एल्बा। और हमने आपको बताया था कि राइट साइड की रेक्टस एब्डोमिनिस, ये लेफ्ट साइड की रेक्टस एब्डोमिनिस, मतलब इन दोनों के बीच में दोनों की दोनों आगे वाली और पीछे वाली वाल्स आकर फ्यूज हो जाएगी, जिसे बोलेंगे लीनिया एल्बा। और हम बात करेंगे लेटरली कि जो लेटरली है वह हमारी जो कि एंटीरियर एंड पोस्टीरियर वाल है वह कहाँ तक एक्सटेंड करती है। बीच की तो बात कर ली ना, देखिए ना एंटीरियर वाल यहाँ भी होगी, एंटीरियर वाल यहाँ भी होगी, किसकी, Rectus Sheath की। तो बीच वाली बात कर ली, अब हम बताएंगे लेटरली कि लेटरली कहाँ से कहाँ तक एक्सटेंड करती है कौन, हमारी anterior and posterior wall of rectus sheath. तो इसी को कंटिन्यू करते हैं। मैं यहाँ लिख रहा हूँ laterally, L A T E R A double L Y, laterally extend to. Extend to मतलब देखिए दोनों के लिए लिख रहा है ना, हरा वाला दोनों के लिए है, E X T E N D, extend to कहाँ से कहाँ तक एक्सटेंड करती है, मतलब laterally anterior and posterior wall कहाँ तक एक्सटेंड करती है, लीनिया सेमी ल्यूनेरिस तक। यहाँ पे क्या था, लीनिया एल्बा, यहाँ पे है L I N E A, linea semilunaris, semilunaris. Okay, ये हो गया। अब हमें देखना है कि ये राइट साइड के रेक्टस एब्डोमिनिस है, ये लेफ्ट साइड के रेक्टस एब्डोमिनिस है, बीच में सारी फ्यूज हो गई एंटीरियर एंड पोस्टीरियर वाल, तो क्या बना, लीनिया एल्बा। तो पूरा लंबा का लंबा क्या मिलेगा आपको, लीनिया एल्बा। अब हमें देखना है कि लीनिया एल्बा कहाँ से कहाँ तक एक्सटेंड करता है, और लेटरल साइड इधर भी लीनिया, देखिए लीनिया एल्बा तो एक ही मिलेगा ना, बीच में होगा तो एक ही एक ही मिलेगा, लेकिन linea semilunaris right side भी होगा, लेफ्ट साइड भी होगा। और लीनिया सेमी ल्यूनेरिस क्या है, यहाँ पर हमारी anterior and posterior wall of rectus abdominis extend कर रही है। तो ऑफ कोर्स अब हमें देखना है जो लीनिया एल्बा लंबा का लंबा होता है वह ऊपर में ऊपर कहाँ से नीचे, ऊपर कहाँ से होगा, ऊपर कहाँ पर होगा, नीचे कहाँ पर होगा, मतलब उसका देखना है एक्सटेंड कि ऊपर से लेकर नीचे तक लीनिया एल्बा कहाँ से कहाँ तक होता है। एंड वैसे ही देखेंगे हम लीनिया सेमिल्यूनरिस कि ऊपर ये कहाँ होता है, नीचे ये कहाँ होता है, मतलब पूरा एक्सटेंशन देखना है। एक्सटेंशन मतलब कहाँ से कहाँ तक होता है लीनिया सेमिल्यूनरिस एंड कहाँ से कहाँ तक होता है linea alba. Linea semilunaris, linea alba, linea semilunaris. तो हम देख रहे हैं इसके एक्सटेंड एक्सटेंशन। सबसे पहले बात करते हैं लीनिया एल्बा सेंटर में होगा, और हम बात कर रहे हैं AnteriorAbdominalWall की, तो ऑफ कोर्स सबसे सेंटर में ऊपर की साइड क्या मिलता है, xiphoid process, X I P H O I D, xiphoid process.
Okay, xiphoid process to नीचे की साइड सेंटर में क्या मिलता है, नीचे की साइड सेंटर में मिलता है pubic symphysis and pubic crest, pubic symphysis and pubic crest. Okay, तो xiphoid process to pubic symphysis and pubic crest, यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा एक्सटेंड करता है कौन, लीनिया एल्बा। तो मैं यहाँ बात कर रहा हूँ लीनिया एल्बा के एक्सटेंशन की, E X T E N D, इसके एक्सटेंशन की। ओके, उसके बाद आता है लीनिया सेमिलुनरिस की ये कहाँ से कहाँ तक एक्सटेंड करता है, तो ऑफकोर्स थोड़ा लेटरली होगा, तो ये एक्सटेंड करता है tip of ninth costal cartilage, ये एक्सटेंड करता है tip of ninth costal cartilage. देखिए सीसी मतलब कोस्टल कार्टिलेज, शॉर्ट में लिख दिया आप, जगह नहीं है यहाँ पर। Tip of ninth costal cartilage to pubic tubercle. Okay, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक कौन एक्सटेंड करता है हमारा लीनिया सेमिल्यूनरिस। ओके, आप I hope मेरी बात समझ में। तो ये हो गया xiphoid process to pubic symphysis and pubic arch, pubic crest and linea semilunaris, tip of ninth costal cartilage to pubic tubercle. And देखिए इसका हम एक डायग्राम भी ड्रॉ कर सकते हैं, जैसे हमने बताया आपको। देखिए बीच में क्या मिलेगी रेक्टस, सॉरी बीच में क्या मिलेगी सबसे सेंटर में, सबसे सेंटर में आपको मिलेगी लीनिया सेमिलुनरिस। तो ये है हमारी सॉरी लीनिया एल्बा, सेंटर में लीनिया एल्बा मिलती है। एंड लेटरल में आपको क्या मिलेगी, लेटरल में आपको मिलेगी लीनिया सेमिलुनरिस, लीनिया सेमिलुनरिस। और बीच में यहाँ पर क्या है, ये यहाँ पर स्पेस है, यहाँ पर राइट साइड वाली रेक्टस एब्डोमिनिस होगी, यहाँ पर लेफ्ट साइड वाली रेक्टस एब्डोमिनिस होगी। ये क्या है, एंटीरियर व्यू, हम आगे से देख रहे हैं हमारे Abdomen को। तो ऑफकोर्स हरी वाली क्या है, लीनिया सेमी लीनिया एल्बा, अरे यार ग्रीन वाली क्या है, लीनिया एल्बा। मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ उसको L A A L B A. Okay, green वाली लीनिया एल्बा है, तो ये कहाँ से कहाँ तक होगी, ऊपर की साइड क्या होगा जिफोइड प्रोसेस, नीचे की साइड क्या होगा pubic symphysis to pubic crest, ये हो गया। एंड लाल वाली क्या है, लाल वाली है हमारी linea semilunaris, linea semilunaris, short में लिख दिया एस ई एम आई मतलब semilunaris. And linea semilunaris कहाँ से कहाँ तक एक्सटेंड करती है, ये एक्सटेंड करती है ऊपर की side tip of ninth costal cartilage to नीचे की साइड प्यूबिक ट्यूबरकल, ये हो गया। तो इसका डायग्राम हो गया। तो इतनी बात हमने पूरी की पूरी कर ली। उसके बाद देखिए एक पॉइंट हमारा भी यहाँ पर छूट गया है, वो ये कि Posterior wall above the costal margin deficient है, below the arcuate line deficient है, दोनों के बीच में प्रेजेंट है, दोनों के बीच में यानी कि कोस्टल मार्जिन के नीचे एंड आर्कुएट लाइन के ऊपर प्रेजेंट है। तो देखिए जैसे ही हमारी lower limit of posterior wall, क्या बोला मैं, lower limit of posterior wall, तो वो कहाँ होगी? Of course lower limit of posterior wall arcuate line के आसपास होगी, मतलब आर्कुएट लाइन की जगह पर होगी ना, ओके वही, या फिर बोल दीजिए आर्कुएट लाइन ही क्या होती है, lower limit of posterior wall, yes. तो ऑफ कोर्स आर्कुएट लाइन आपको यहाँ पर मिलेगी ना बीच में, यहाँ पर क्या मिलेगी, कोस्टल मार्जिन, यहाँ पर क्या मिलेगी, आर्कुएट लाइन। अगर यहाँ पर कोस्टल मार्जिन है, यहाँ पर आर्कुएट लाइन है, तभी तो दोनों के बीच में क्या होती है हमारी internal oblique aponeurosis and transversus abdominis aponeurosis. तो इन दोनों के इन दोनों के बीच की बात कर रहा हूँ, lower limit of posterior wall की बात कर रहा हूँ। तो उसके लिए यहाँ पर टोटल चार पॉइंट बताऊँगा मैं। अ, सबसे पहले होगा हमारा फर्स्ट पॉइंट, वो ये होगा कि lower limit of posterior wall of rectus abdominis, lower limit of posterior wall of rectus abdominis, short में लिख रहा हूँ मैं ये। तो ऑफ कोर्स ये पोस्टीरियर वाल पे lower limit of posterior wall of lower limit of posterior wall of rectus abdominis क्या होती है, वो होती है हमारी आर्कुएट लाइन। तो यहाँ पर देखिए आपको एक कॉन्वेक्स अपवर्ड ऐसे आर्च मिलता है, मतलब देखिए ना यहाँ पर भी होगा, यहाँ पर भी होगा, एंड यहाँ पर क्या होती है कोस्टल मार्जिन, यहाँ पर क्या होती है हमारी आर्कुएट लाइन। तो यहाँ पर ऊपर की तरफ कॉन्वेक्स फॉर्म में ऐसे, मतलब एक ऐसे मिलेगा राइट साइड वाला और एक लेफ्ट साइड वाला ऐसे मिलेगा, ओके। तो ये क्या है, this is the arcuate line, या बोल दीजिए lower limit of, this is the lower limit of posterior wall, lower limit of posterior wall of rectus abdominis. And इसे ही क्या बोलते हैं, आर्कुएट लाइन, क्योंकि इन दोनों के बीच में तो आर्कुएट लाइन होती है, तभी तो आर्कुएट लाइन के बिलो पोस्टीरियर वाल एब्सेंट है एंड आर्कुएट लाइन के ऊपर एंड कोस्टल मार्जिन के नीचे प्रेजेंट होती है हमारी posterior wall of rectus abdomen, posterior wall of rectus sheath. ये हो गया। तो ये क्या है ग्रीन वाली, इसे हम बोलते हैं arcuate line, A R C U A T E, arcuate line, या फिर इसी का ही एक और नाम है, इसे बोलते हैं Douglas line, D O U G L A S, इसे बोलते हैं डगलस लाइन, या फिर इसी का ही एक और नाम है, इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं लीनिया सेमी सर्कुलरिस, इसे ही हम बोलते हैं linea semi circularis, L I N E A, linea semi circularis, semi सर्क्यूलेरिस। ओके, तो ये तीनों एक ही नाम है। आर्कुएट लाइन बोल दीजिए, डगलस लाइन बोल दीजिए, लीनिया सेमी सर्कुलरिस बोल दीजिए। उसी के लिए मैं यहाँ पर पॉइंट लिख रहा हूँ और टोटल फोर पॉइंट लिखूंगा कि आर्कुएट लाइन, डगलस लाइन या लीनिया सेमिलुनारिस ये क्या होती है, this is the lower limit of posterior wall of rectus abdominis होती है। एंड सेकंड पॉइंट क्या होगा, कौन, देखिए ऊपर की साइड, ये ऊपर की साइड क्या होती है, कॉन्वेक्स होती है। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ convex upward. And third point क्या होगा इसका, इसका थर्ड पॉइंट होगा present midway between, present midway between umbilicus and pubic symphysis. देखिए ना, ऊपर की तरफ अम्बिलिकस होगा, नीचे की तरफ प्यूबिक सिम्फाइसिस होगा। उन दोनों के बीच का जो बीच, उनको जो उन, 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 उन दोनों के बीच का जो होगा वहाँ पर क्या होती है, हमारी आर्कुएट लाइन होती है या फिर डगलस लाइन या फिर लीनिया सेमी सर्कुलरिस होती है। तो ये कहाँ प्रेजेंट होती है, प्रेजेंट प्लस मतलब present between umbilicus and pubic symphysis. देखिए ना, यहीं देखिए यार, आप अज्यूम कीजिए यहाँ पर कहीं क्या होगी, यहाँ पर कहीं हमारी अम्बिलिकस होगी, नीचे की तरफ यहाँ क्या होगी, यहाँ पर कहीं हमारी प्यूबिक सिम्फाइसिस होगी। तो उन दोनों के बीच में अगर यहाँ पर कोई डॉट डॉट लाइन खींच दें तो वहीं पर ही क्या प्रेजेंट होती है, हमारी आर्कुएट लाइन प्रेजेंट होती है, अम्बिलिकस एंड प्यूबिक सिम्फाइसिस। ये हो गई, तो प्रेजेंट बिटवीन ये हो गया। हमने बोला फोर पॉइंट लिखेंगे। And last and final point क्या होगा, inferior, inferior epigastric artery enter करती है, मतलब आर्कुएट लाइन के जस्ट आगे से हमारी, मतलब फ्रंट ऑफ आर्कुएट लाइन से क्या इंटर करती है हमारी इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी, किसके अंदर, हमारी Rectus Sheath के अंदर। हमने बोला ना कि Rectus Sheath मतलब रेक्टस नाम की कोई चीज़ है उसे कोई शीथ कवर कर रही है, एंड रेक्टस नाम की शीथ चीज़ यानी कि रेक्टस नाम की चीज़ यानी कि रेक्टस एब्डोमिनिस मसल। तो रेक्टस एब्डोमिनिस मसल होगी तो उसकी ब्लड सप्लाई भी होगी, मतलब रेक्टस एब्डोमिनिस मसल होगी तो उसकी ब्लड सप्लाई भी होगी, वीनस ड्रेनेज भी होगा, नर्व सप्लाई भी होगी। तो हम ब्लड सप्लाई में पढ़ेंगे इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी। तो of course inferior epigastric artery को हमारे, अ, अ, शीथ के अंदर इंटर करना है, तो हमारी शीथ के अंदर जो इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी है वह कहाँ से इंटर करती है, वो इंटर करती है आर्कुएट लाइन के जस्ट आगे से। तो मैं लिख रहा हूँ इंफीरियर, अभी हम कंटेंट में बताएंगे इसको, इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी, शॉर्ट में लिख रहा हूँ I N F मतलब इंफीरियर, ई पी आई मतलब inferior epigastric artery enter into sheath.
ये हो गया। तो these are the four point four arcuate line. Okay, हमने दो बात बताई थी ना, costal margin and arcuate line, तो ये चार पॉइंट है आर्कुएट लाइन के लिए। ओके, ये हो गया। उसके बाद देखिए हमारा पूरा का पूरा यहाँ पर थ्योरेटिकल पोर्शन कवर होता है, जितने भी थ्योरी थ्योरेटिकल पोर्शन अभी कवर नहीं हुआ, अभी हमें कंटेंट के बारे में लिखना है। कंटेंट के बाद सारा का सारा थ्योरेटिकल पोर्शन कवर हो जाता है। उसके बाद फिर हम दो डायग्राम ड्रॉ करेंगे। दो डायग्राम कौन से, एक सजाइटल सेक्शन का, एक ट्रांसवर्स सेक्शन का। ट्रांसवर्स सेक्शन को हम ट्रांसवर्स सेक्शन ट्रांसवर्स सेक्शन के डायग्राम से हम इस, इन सबको एक्सप्लेन करेंगे, इसके पूरे कंपोजिशन को, इसके पूरे कंपोजिशन को। एंड सजाइटल सेक्शन से हम कंटेंट को, कंटेंट कुछ कंटेंट वाला पॉइंट, मतलब सजाइटल सेक्शन से थोड़े थोड़े पॉइंट्स अपलोड हो जाए, मतलब थोड़े थोड़े पॉइंट कवर हो जाएंगे और भी जब बनाएंगे जब सारा बता देंगे आपको। ओके, तो वही तो हमने बोला कि Rectus Sheath होती है, तो रेक्टस मतलब रेक्टस नाम की चीज़ को कोई शीथ कवर कर रही है। एंड रेक्टस नाम की चीज़ क्या होगी, रेक्टस नाम की जो चीज़ होगी वो होगी हमारी रेक्टस एब्डोमिनिस मसल। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ मसल, मतलब Rectus Sheath के अंदर क्या होती है, रेक्टस एब्डोमिनिस मसल होती है। तो मसल में क्या लिख रहा हूँ मैं यहाँ पर, rectus abdominis muscle, rectus ab abdominis muscle, जो कि होती है main content of rectus sheath. तो यहाँ लिख रहा हूँ मैं main content. And second point पे क्या लिखेंगे, पायरामिडेलिस, पायरा अभी बताते हैं, मिडेलिस, पायरामिडेलिस मसल। जब देखिए पायरामिडेलिस मसल कुछ बंदों में होती है, कुछ में नहीं होती है। मतलब अगर प्रेजेंट है तो ये भी कंटेंट होगी Rectus Sheath का, अगर प्रेजेंट नहीं है तो ये कंटेंट हो, ऑफकोर्स होगी ही नहीं। ओके, लेकिन मेन कंटेंट क्या होती है हमारी रेक्टस एब्डोमिनिस मसल। और पायरामिडेलिस मसल कहाँ होती है, सबसे नीचे, सबसे नीचे प्यूबिक सिम्फाइसिस के पास आपको मिलेगी पायरामिडेलिस मसल। तो यहाँ लिख रहा हूँ मैं इसके लिए एक लाइन, if present, अगर प्रेजेंट है तो ये कंटेंट होगी, लेकिन ये मेन अगर प्रेजेंट है तो कंटेंट होगी, लेकिन तब भी मेन कंटेंट नहीं होगी। मेन कंटेंट क्या होगा, रेक्टस एब्डोमिनिस। ये हो गया, मतलब हम बात कर रहे हैं कंटेंट की ओवरऑल, क्योंकि हमने बोला ना कि एक रेक्टस नाम की चीज़ को शीथ कवर कर रही है, तो वो चीज़ क्या होगी, रेक्टस एब्डोमिनिस मसल। अब वही अगर मसल है तो मसल की क्या होगी, ब्लड सप्लाई होगी। तब हम बात कर रहे हैं आर्टरीज की। एंड देखिए दो आर्टरीज होती है जो रेक्टस एब्डोमिनिस मसल को सप्लाई करती है, और वो दो आर्टरीज कौन सी होती है, superior epigastric artery and inferior epigastric artery. तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ यहाँ लिख देता हूँ सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी, शॉर्ट में लिख रहा हूँ मैं क्योंकि जगह कम है। एंड एक होती है इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी। देखिए यही है, इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी कहाँ से एंटर करती है? आर्कुएट लाइन के जस्ट आगे से। किसके अंदर? Rectus Sheath के अंदर, इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक अंदर, क्योंकि इसको सप्लाई किसको करना है? रेक्टस एब्डोमिनिस मसल को। ये हो गई। एंड सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी अगर आपको पता हो तो this is the branch of, ये हमारी ब्रांच होती है इंटरनल थोरेसिक आर्टरी की। तो this is the branch of internal thoracic artery, this is the branch of internal thoracic artery. And inferior epigastric artery, this is the branch of external iliac artery. तो E I A, external iliac artery, okay. And internal thoracic artery, this is the branch of subclavian artery, subclavian, V I A N, subclavian artery, okay. तो देख लेते हैं सबक्लेवियन आर्टरी की ब्रांच होती है कौन? Internal thoracic. And internal thoracic की ब्रांच होती है superior epigastric artery. And external iliac artery, इसकी ब्रांच होती है इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी। तो जो सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी होती है एंड इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी होती है, both are the content of rectus sheath. कौन होती है? Superior and inferior epigastric artery. इनको मत बता देना, ये तो मैंने लिखा है कि कहाँ से आ रही है, ओके, वही हो गया। अब हमें देखना है कि सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी हमारी शीथ के अंदर कहाँ से एंटर करती है। एंड इंफीरियर का हमने आपको बता ही दिया कि inferior epigastric artery arcuate line के जस्ट आगे से एंटर करती है शीथ के अंदर। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ एंट्री इनटू शीथ। तो पहले लिखते हैं सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी कहाँ से एंटर कर रही है। तो सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी एंटर करती है between costal and xiphoid origin of diaphragm, between costal and xiphoid. आपको बताऊँ ना, डायफ्राम, डायफ्राम तीन जगह से अटैच होता है अगर आपने पढ़ा हो। आगे की साइड जिफोइड प्रोसेस से, साइडों में कोस्टल मार्जिन से, एंड पीछे की साइड वर्टिब्रा से। तो कौन कौन सा? जिफोइड, कोस्टल एंड वर्टिब्रल, तीन जगह से अटैच होता है हमारा डायफ्राम। तो मैं यहाँ ओनली दो की बात कर रहा हूँ, क्यों? क्योंकि हम बात कर रहे हैं AnteriorAbdominalWall की। देखिए ना, एपोन्यूरोटिक शीथ होती है और ये बनती किससे है? AnteriorAbdominalWall की मसल से। यार external oblique, internal oblique, transversus abdominis, ये क्या है? Anterior lateral, anterior, AnteriorAbdominalWall की मसल्स होती हैं। तो between costal and xiphoid origin of diaphragm, X I P H, X I P H O I D, origin of diaphragm, okay. यहाँ से एंट्री की किसने? एपिगैस्ट्रिक, सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी ने शीथ के अंदर, तभी तो कंटेंट होगा। एंड इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी उसका यहाँ लिख दिया है, आर्कुएट लाइन के जस्ट आगे से एंट्री करती है। तो इसके लिए लिख रहा हूँ pass in front of arcuate line, Pass in front of arcuate line. Okay, ये हो गया। तो इसने यहाँ से एंट्री की एंड इसने यहाँ से एंट्री की। मैं यहाँ रख रहा हूँ entry into, entry in sheath, E N T R Y, entry in rectus sheath, S H E A T H. तो सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी ने कोस्टल एंड जिफोइड ओरिजिन के बीच का जो स्पेस है वहाँ से एंट्री मारी शीथ के अंदर एंड इसने आर्कुएट लाइन के जैसे आगे से एंट्री मारी। जब हम sagittal section, sagittal section of rectus sheath दो ड्रॉ करेंगे उसमें क्लियर कर देंगे। हमने बोला दो डायग्राम बनाएंगे, सजाइटल सेक्शन का और दूसरा किसका बनाएंगे, ट्रांसवर्स सेक्शन का। तो वही मसल होगी, मसल की आर्टरी होगी, मसल की वीनस ड्रेनेज होगा। पहले देख लेते हैं मसल की नर्व सप्लाई। मसल होगी तो मसल की आर्टरी होगी एंड मसल की नर्व सप्लाई होगी। तो नर्व सप्लाई में देखिए लोअर सिक्स इंटरकोस्टल नर्व्स सप्लाई करती है, सॉरी अरे इंटरकोस्टल क्या, थोरेसिक नर्व्स, ओके थोरेसिक मतलब इंटरकोस्टल होती है, ओके। तो नर्व्स में कौन सी नर्व सप्लाई करती है रेक्टस एब्डोमिनिस को? टर्मिनल पार्ट, सबसे लास्ट वाला पार्ट, क्योंकि आपको पता होगा ना इंटरकोस्टल नर्व कहाँ से आती है, पीछे से आती है, पीछे से आएगी लेटरल साइड होते हुए आगे आएगी। तो जब पीछे से निकली लेटरल साइड होते हुए आगे आई तो ऑफ कोर्स क्या होगा, टर्मिनल पार्ट होगा। टर्मी, आपने अगर इंटरकोस्टल नर्व का डायग्राम पढ़ा हो तो आप समझ जाओगे कि टर्मिनल क्यों लिखा है। तो terminal part of terminal part of lower six intercostal, sorry lower six thoracic nerve, T H O R A C I C, thoracic nerves. And lower six thoracic nerves में क्या होगी, पांच तो इंटरकोस्टल होगी, एक सब कोस्टल होगी। तो लोअर सिक्स में से भी five intercostal nerve and plus एक क्या होगी, वन होगी सब कोस्टल नर्व। तो हो गया ना टोटल सिक्स नर्व, ओके ये हो गई। एंड मसल होगी, मसल की ब्लड सप्लाई होगी, मसल की नर्व सप्लाई होगी and last and final muscle का वीनस ड्रेनेज भी होगा। तो वहीं आर्टरी की जगह क्या करना है, बस वेन करनी है। तो यहाँ पर क्या थी, superior epigastric artery, inferior epigastric artery. तो यहाँ क्या लिखूंगा मैं, superior epigastric vena comitans and inferior epigastric vena comitans. अब आप सोचेंगे वीना कमिटेंस, वीना कमिटेंस क्या होते हैं, चलिए उनको बताएंगे। पहले लिख लो वेन्स कौन कौन सी होती है, दो वेन्स होती हैं, superior epigastric vena comitans ओके, तो देखिए ये देखिए मतलब वेना, ये आर्टरी है, देखिए वेना कमिटेंस के लिए दो पॉइंट ध्यान में रखना कि ये पेयर में होती है और आर्टरी के साथ अकम्पनी करती है। ओके, ये हो गया। तो ये आर्टरी है, वेना कमिटेंस पेयर में है और आर्टरी के साथ अकम्पनी कर रही है, मतलब आर्टरी के अगल बगल प्रेजेंट होती है। और ऑफकोर्स अगर आर्टरी के साथ साथ है, आर्टरी के साथ अकम्पनी कर रही है, आर्टरी के अगल बगल है, तो जो आर्टरी का जो वेस्कुलर टिश्यू होगा उसके साथ ये एकदम चिपक जाती है, जुड़ जाती है। मतलब कि जो आर्टरी में पल्स जनरेट होगी, ऑफकोर्स आर्टरी पल्स के साथ ही तो ब्लड फ्लो होता है आर्टरी में, तो अगर आर्टरी से पल्स जनरेट हुई तो मतलब आर्टरी में पल्स होगी तो ऑफकोर्स उस पल्स का हमारे वेंस के ब्लड पर भी इफेक्ट पड़ेगा। ओके, चलो इतना ध्यान मत रखना, पल्स वल्स वाला वो ज़्यादा बात हो जाएगी, बस इतना ध्यान रखना कि वेना कमिटेंस मतलब वेंस हमारी पेयर में होती हैं और आर्टरी के साथ जो हमारी बॉडी की मेन आर्टरीज होती हैं उनके साथ हमारी वेना कमिटेंस अकम्पनी करती है, उनके साथ साथ चलती है। ओके, ये ध्यान रखना। एंड वहीं superior superior epigastric vena comitans ये अपना ब्लड कहाँ डालेगी, देखिए ना, superior epigastric artery this is the branch of internal thoracic artery, मतलब इंटरनल थोरेसिक आर्टरी ने अपना ब्लड कहाँ डाला, सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी में। ये तो हुआ आर्टरी वाला पार्ट, वेंस में उल्टा होगा, मतलब कि सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक वेना कमिटेंस ये अपना ब्लड कहाँ डालेगी, ये अपना ब्लड डालेगी इंटरनल थोरेसिक वेन में, यानी कि internal thoracic vena internal thoracic veins में। I N T E R N A L, internal thoracic. And inferior epigastric vena comitans, देखिए इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी मतलब एक्सटर्नल इलियक आर्टरी ने अपना ब्लड कहाँ डाला, इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक आर्टरी में। ये तो आर्टरी वाला था, वेन में उल्टा होता है, मतलब इंफीरियर एपिगैस्ट्रिक वेना कमिटेंस अपना ब्लड कहाँ डालेगी, अपना ब्लड डालेगी external iliac artery, external iliac vein में। उल्टा होगा ना यार, तो external iliac vein, external iliac vena comitans. Okay, तो इसने सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक वेना कमिटेंस ने अपना ब्लड कहाँ डाला, इंटरनल थोरेसिक वेना कमिटेंस में। And inferior epigastric vena comitans ने अपना ब्लड कहाँ डाला, एक्सटर्नल इलियक वेना कमिटेंस में। देखिए ये भी वेना कमिटेंस है, इनको मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ, V E N A E, vena comitans, C O M I, short में लिखना हूँ, सी ओ एम आई मतलब comitans, external iliac vena comitans. मतलब आप यूँ भी बोल सकते हैं कि सुपीरियर एपिगैस्ट्रिक वेना कमिटेंस ने किसे, इसने इसने किसे ज्वाइन किया, इसने ज्वाइन किया हमारे इंटरनल थोरेसिक वेना कमिटेंस को, और इसने ज्वाइन किया हमारे एक्सटर्नल इलियक वेना कमिटेंस को। ओके, तो देखिए ये पूरा का पूरा हमारा theoretical portion of rectus sheath complete होता है। इसमें हमने पूरी सारी की सारी थ्योरी आपको कवर करा दी है। एंड देखिए एक लाइन और भूल गया मैं, उसको भी लिख लो कि देखिए जो Rectus Sheath है this is aponeurotic sheath, और ये aponeurotic aponeurotic sheath rectus abdominis muscle को कवर कर रही है। यस, उसी के साथ साथ जो ये एपोन्यूरोटिक शीथ है ये किससे बनी होती है, ये किससे डिराइव्ड होती है, ये डिराइव्ड होती है flat muscle of anterior abdominal wall. तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ derived from, D E R I V E D, derived from flat muscle of, समझ में आ गया होगा तो इसमें क्या है यार, Abdomen की एंटीरियर एब्डोमिनल वाल की फ्लैट मसल कौन कौन सी होती है? तीन होती है, external oblique, internal oblique and transversus abdominis muscle. तो derived from flat muscle of anterior abdominal wall, anterior abdominal wall. Okay, देखिए ना यार, external oblique, internal oblique, transversus abdominis muscle, तो ये एंटीरियर एब्डोमिनल वाल की मसल्स ही तो हैं। तो ऑफ कोर्स देखिए एंटीरियर वाल का कंपोजिशन वेरिएबल है और इन्हीं से, इन्हीं मसल से मिलकर बना हुआ है। एंड जो पोस्टीरियर वाल है उसका कंपोजिशन भी वेरिएबल है और वो बीच में प्रेजेंट है कोस्टल मार्जिन के नीचे आर्कुएट लाइन के ऊपर, और वो भी इन्हीं मसल से एंटीरियर एब्डोमिनल वाल की मसल से ही बना हुआ है। तो of course derived from anterior abdominal wall muscles and anterior abdominal wall muscles जो फ्लैट मसल, देखिए फ्लैट मसल्स की बात कर रहा हूँ मैं, ऐसे वर्टिकल मसल्स भी होती है। एंटीरियर एब्डोमिनल वाल की मसल्स को हम दो पार्ट में पढ़ते हैं, vertical muscle, flat muscles. Vertical muscles कौन कौन सी होती है? वर्टिकल मसल्स होती है rectus abdominis and rectus abdominis and pyramidalis. And flat muscles कौन सी होती है? फ्लैट मसल्स होती है तीन, कौन कौन सी? External oblique, internal oblique and transversus abdominis. These are the three flat muscle of anterior abdominal wall. Okay, तो ये हो गया। तो देखिए हमने सारी की सारी थ्योरेटिकल पोर्शन की बात कर ली है Rectus Sheath की। I hope आपको मज़ा आया होगा। इसके बाद देखिए हम दो डायग्राम ड्रॉ करेंगे, इसके बाद लास्ट वीडियो आएगी हमारी। दो डायग्राम कौन से ड्रॉ करेंगे? एक ड्रॉ करेंगे सैजिटल सेक्शन का, एक ड्रॉ करेंगे ट्रांसवर्स सेक्शन का। मतलब कि ये दो रेक्टस एब्डोमिनिस मसल हैं, एक बार तो हम इसे ऐसे सीधा काटेंगे, सीधा आगे से पीछे एंटीरियर टू पोस्टीरियर काटेंगे, जिससे हम इसके एंटीरियर टू पोस्टीरियर काटेंगे और उसको लेटरल साइड से देखेंगे। अब ये ये हम अभी एंटीरियर व्यू देख रहे हैं, ऊपर नीचे लेटरल। तो ये दो रेक्टस एब्डोमिनिस मसल है, एक बार तो इसे काटेंगे सैजिटल, सैजिटल काटेंगे तो लेटरली देखना पड़ेगा, और एक बार काटेंगे हम इसे ट्रांसवर्स सेक्शन, ऐसे ऐसे टी एस काटेंगे, टी एस काटेंगे तो हम इसे ऊपर से देखेंगे। ओके, तो दो टाइप के दो टाइप के हम आपको बताएंगे डायग्राम। एंड इसके बाद जो लास्ट वीडियो आएगी उसी के साथ हम हमारा पूरा का पूरा Rectus Sheath फिनिश करेंगे। एंड अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। And bye.